हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Upchar Nuskhe में। हम Upchar Nuskhe चैनल में रोजाना एक लेटेस्ट वीडियो अपडेट करते हैं। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप Upchar Nuskhe चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को क्लिक करें, जिससे आपको हमारे द्वारा अपलोड की गई वीडियो सबसे पहले देखने को मिले। चंद्र ग्रहण 2020 5 या 6 जून, सूतक काल का समय, भूलकर भी ना करें ये पांच काम। साल 2020 का दूसरा चंद्र ग्रहण जल्द ही लगने वाला है। ज्योतिष अनुसार चंद्र ग्रहण तब होता है जब चंद्रमा और सूर्य के बीच में पृथ्वी आ जाती है। जून माह की शुरुआत में लगने वाला यह ग्रहण वृश्चिक राशि और ज्येष्ठ नक्षत्र में लगेगा, यानी कि इस दिन ज्येष्ठ मास की पूर्णिमा होगी। पूर्णिमा स्नान दान और मोक्ष प्राप्ति के लिए विशेष मानी जाती है। खास बात यह है कि ये ग्रहण भारत में भी देखा जा सकेगा। आज हम आपको ज्येष्ठ माह की पूर्णिमा पर लगने जा रहे साल के दूसरे चंद्र ग्रहण की सही तिथि, सूतक काल का समय और इस दौरान रखी जाने वाली सावधानियों के बारे में बताएंगे। चंद्र ग्रहण और सूतक काल का समय। साल 2020 का दूसरा चंद्र ग्रहण 5 जून रात्रि ग्यारह बजकर सोलह मिनट पर शुरू होगा और 6 जून सुबह दो बजकर बत्तीस मिनट पर समाप्त होगा। ज्योतिष अनुसार ग्रहण रात बारह बजकर चौवन मिनट पर अपने पूर्ण प्रभाव में होगा। इस चंद्र ग्रहण के ग्रहण काल की कुल अवधि तीन घंटे पंद्रह मिनट की होगी। ज्योतिष की माने तो यह ग्रहण काफी संवेदनशील होगा, जिसे भारत में भी देखा जा सकेगा। चंद्र ग्रहण से 9 घंटे पहले सूतक काल शुरू हो जाएगा, लेकिन यह उपछाया चंद्र ग्रहण होगा, जिस कारण इसका सूतक काल मान्य नहीं होगा। आइए अब जान लेते हैं चंद्र ग्रहण के दौरान बरती जाने वाली सावधानियों के बारे में। शास्त्रों में ग्रहण को लेकर कुछ सावधानियां बताई गई हैं, जिनका पालन सभी को करना चाहिए। ग्रहण काल में किसी भी मंदिर में प्रवेश करने की अनुमति नहीं होती, इसीलिए कोशिश करें कि इस समय किसी भी मंदिर में प्रवेश ना करें और न ही घर के मंदिर में पूजा करें। मान्यता है कि ग्रहण के समय पूजा स्थल को किसी पर्दे से ढक देना चाहिए। ग्रहण का सूतक काल लगते ही घर में ना तो भोजन पकाना चाहिए और ना ही उसे ग्रहण करना चाहिए। हालांकि शास्त्रों में बीमार, बूढ़े और बच्चों को इसकी कोई मनाही नहीं है। शास्त्रों के अनुसार ग्रहण लगने से पहले खाने पीने की सभी चीजों में तुलसी का पत्ता डालने की मान्यता है। ग्रहण के दौरान लगातार मंत्रों का जाप करना शुभ माना जाता है। ग्रहण समाप्त होने के बाद पूरे घर में गंगाजल का छिड़काव कर घर को अच्छी तरह से शुद्ध कर लेना चाहिए। खासकर ग्रहण काल के बाद स्नान जरूर करना चाहिए। चंद्र ग्रहण समाप्त होने के बाद गेहूं, गुड़ जैसी चीजों का दान करने से जीवन में खुशहाली और संपन्नता में वृद्धि होती है। चंद्र ग्रहण के दौरान विशेषकर गर्भवती महिलाओं को घर पर ही रहने की सलाह दी जाती है, ताकि ग्रहण के दौरान निकलने वाली नेगेटिव एनर्जी उन्हें किसी भी प्रकार से प्रभावित ना कर सके। कहा जाता है कि गर्भवती महिलाओं को ग्रहण के दौरान लेटना या हाथ पैर मोड़कर नहीं बैठना चाहिए। ग्रहण काल के समय सोना भी वर्जित माना गया है। ग्रहण को अंधकार का सूचक माना जाता है, इसीलिए शास्त्रों के अनुसार ग्रहण के दौरान बाल काटना, नाखून, दाढ़ी मूछ, घर में कलह और गुस्सा, इस तरह के काम बिल्कुल भी नहीं करने चाहिए, अन्यथा इसके दुष्परिणाम आपको प्राप्त हो सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारे द्वारा दी गई ये सभी जानकारियाँ पसंद आई हों तो आप Upchar Nuskhe चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें।